One-time खेती प्रोफेशनल तरीके से कैसे शुरुवात की जाए? हलो दोस्तों, मैं विवेग हत्राज, फाउंड और क्रियेटर किसान बिजनस क्लीनिक. तो पहला हो गया, अगर आप अपना खुद का और्गैनिक फ्रूट, सालड, विजटेबल या अपना फूट खुद से ग्रोव करना चाते हैं, तो ये विडियो आपके लिए हैं, या फिर दूसरा, आप अपना खुद के फार्म को जीरो से डेवलाप करना चाते हैं, तो ये विडियो आपके लिए हैं, या फिर आप अमरितुल्य, फ्रूट, सालड, विजटेबल या कोई भी चीज जो अपने खेच से उगा के अपने परिवार के लिए, या फिर दूसरे लोग के लिए अमरितुल्य भोजन आप देना चाते हैं, एक सोशल सर्विस के तरह करना चा है, तो इस कम समय में आप अपने ड्रीम को एक पार्ट टाइम प्रोफेशनल फामिंग करने के तरीके से कैसे अचीब कर सकते हैं, चलिए कि करके समझते हैं, तो अगर आपके चैलेंज की बात कही जाए, तो अभी आपका चैलेंज है कि आप दूसरे फार्मर के तरफ फुल इंवाल्मेंट होगा, जहां पर आप दिन भर फसे रहोगे, ग्रूसा हो गया, ग्रोफ ओरियंटेट टास्क करना, तो बेसिकली आपका फोकस पैसे कमाने के तरफ जादा होना चाहिए, और उस पैसे कमाने को लेकर क्या प्लान होना चाहिए, और उस प्लान को ग्राउंड लेवल में, लोग कर रहे हैं भी या नहीं, इस चीज को फॉलो अप देना वो आपकी जिम्मेदारी है, तो ये सारे काम अगर आप सही तरीके से करते हो, तो तीसरा पॉइंट पर आते है, इसी को कहते है, घर बैठे, फार्मिंग, इन आउटो पाइलेट मैनेजमेंट, आप अगर खुद खेत में फुल टाइम नहीं रह सकते, तो आप से जादा टैलेंट, आप से जादा स्किल्फुल लोग को अपने टीम में कैसे मिलाएंगे, और उनसे देके काम कैसे फुल टाइम करवाएंगे, ताकि सब्ता के एंड में, अगर तीन से चार गंटा भी अगर आप दे सको, या फिर पूरे सब्ता में साथ दिन होते हैं, उसमें अगर आप 2-4 गंटे भी अगर इमानदारी से दो, और लोगों को प्लान बना के दो, क्योंकि काम करने के लिए भी लोगों को काम देना पड़ता है, तो लोगों को क्या काम देना है, और उनसे काम कैसे करवा के लेना है, इसी कला को farming in autopilot management कहते है, जिसको आप आराम से घर बैठे भी कर सकते हो, बट येस, इससे पहले आपको वो proper process and system अपने खेत में, अपने एरिया पे देख के समझना पड़ेगा, और उसी के accordingly ही आपको pen paper लेके बंद कमरे में शांत दिमाग स प्लान बनानी पड़ेगी, और जो आपके बनाई हुए प्लान होंगे, उसी प्लान पे आपकी ground level की team execute कर रही होगी, क्योंकि एक वो famous कहावत है, कि अगर आप नौकरी करना चाते हैं, तो अकेले कीजिए, अगर आप business करना चाते हैं, तो दो-चार लोग को साथ में लेके क जीजिए, और येस, अगर आप farming एक professional level के तरीके से करना चाते हो, तो अपने साथ पूरे team को लेके चलिए, तो team को hire करना, उनको train करना, और उनको तयार करके आपके बिहाफ में उस planning में execute करवा के काम लेना, ये बहुत ही जादा important है, जब ये तीनों चीजे आप achieve कर farming भी आराम से autopilot management में part time चला सकते हो, और येस, मैं जो आपके सामने इतनी बड़ी-बड़ी बाते कर रहा हूँ, मुझे ये भी पता है ground reality में, कि ना तो आपको farming आती है, ना तो आपको farm का management आता है, ना farming का कोई background है, ना ही आपका professional level का कोई farming का तजुर्बा है, तब क्या कि आता है, तब आपको जादा कुछ नहीं, सिर्फ किसान business clinic से इसका online training program की farming को autopilot management में कैसे चला जाए, इस चीज़ की training आपको लेनी है, इसके लिए आपको क्या करना है, obviously इस दिये हुए number पे call करें और अभी पता करें कि कि किसान business clinic का online training program जोईन कर सकते हैं, जहां पे हम आप सीडिंग से लेके selling तक, management से लेके marketing तक, सब कुछ A to Z आपको सब कुछ सिखाएंगे और आपको अपने खुद का career plan भी बताएंगे कि step A से लेके B तक आपको शुरुआत करनी कैसे है, तो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है, like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए, औ पट उनको guidance देने वाला कोई नहीं है, तो उनके साथ आज का ये वीडियो शेयर कीजिए ही कीजिए, धन्यवाद